तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? तो भाई आज की वीडियो में हम इस गाड़ी के बारे में बात करेंगे जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, Maruti Suzuki Wagonr. ये vxi variant है। इस गाड़ी को पूरा कवर करने वाले हैं आज हम अपनी वीडियो में, सारी डिटेल्स देने वाला हूं इस गाड़ी के बारे में। प्राइसिंग नहीं बताऊंगा, vxi variant है, बाकी सारी डिटेल्स मैं आपको इस गाड़ी की डायरेक्टली एक्सप्लेन करूँगा भाई, क्लियर एकदम वन बाय वन करके। सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी की की दिखाना चाहूँगा भाई। इस गाड़ी की जो चाबी है सबसे पहले मैं आपको वही दिखाऊंगा। ये देखिए, इस तरीके की भाई आपको चाबी मिल जाती है इस गाड़ी में। vxi variant है, सेंटर लॉकिंग के साथ। तो भाई मॉडल के साथ चाबी बहुत अच्छी। फ्रंट प्रोफाइल पे थोड़ी सी नज़र मारेंगे, फ्रंट से गाड़ी कैसी है भाई। फ्रंट से इस तरीके का आपका पूरा सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। हेडलैम्प्स में इसके पूरा हैलोजन का सेटअप मिलेगा, नीचे इंडिकेटर और भाई क्रोम की ग्रिल, मारुति सुजुकी का लोगो, इस तरीके का आपको ये बम्पर देखने के लिए मिल जाएगा। फॉग लैंप्स इस गाड़ी में नहीं मिलेंगे, अपर वेरिएंट्स में मिल जाएंगे। ये वाले जो फॉग लैंप्स आप देख रहे हैं ये आफ्टर मार्केट का काम कराया हुआ है। ये हो गई भाई हमारे पूरे फ्रंट सेटअप की बात। अब थोड़ा साइड प्रोफाइल पर अगर आप नज़र डालेंगे तो इसमें 14 इंचेस के आपको टायर देखने के लिए मिल जाते हैं। 14 इंचेस की प्रोफाइल है टायर की, व्हील कवर के साथ ये टायर आपको इस तरीके देखने के मिल जाएंगे। ये इंडिकेटर ए और बी पिलर बॉडी कलर के साथ ही कलर में मिल, कलर मिल जाता है आपको। O R B M body colour के साथ इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट मिलेंगे और इसका डोर हैंडल भी। गाड़ी का इंटीरियर आपको ड्यूल टोन में मिल जाएगा, वो मैं गाड़ी का इंटीरियर आपको अंदर से ही दिखाऊंगा। बैक प्रोफाइल, पीछे का पूरा सेटअप बैक का इस तरीके का आपको देखने के लिए मिल जाता है। हैलोजन सेटअप है, हाईमोस्ट स्टॉप लैंप आपको ऊपर यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा। डिफोगर वगैरह इसमें गाड़ी में नहीं मिलेगा। हैलोजन का सिस्टम है भाई, पूरा सेटअप है। इंडिकेटर में, लाइट्स में, टेल लाइट में, यहाँ Wagon R की बैजिंग, स्टील की ग्रिल और भाई ये मिल जाएगा आपको parking sensor. Okay, reverse sensor दो दो मिल जाएंगे। अब बूट स्पेस की बात करेंगे भाई। बूट स्पेस जो हमारा इस गाड़ी में आपको मिलने वाला है 341 लीटर का, 341 पार्सल ट्रे मिल जाती है। पार्सल ट्रे मैंने आपको दिखा दी, 341 लीटर का बिग बूट स्पेस मिल जाएगा। नीचे हमारे स्पेयरिंग व्हील यहाँ पे आपको मिल जाता है। ऐसा भी हमारे पूरे एक्सटीरियर की बात हो गई, इस तरीके के सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। इंजन के बात बारे में थोड़ी बात करेंगे। इंजन इसमें आपको 1000 सीसी का मिल जाता है, जो आपको 66 bhp की पावर, 90 Nm का टॉर्क आपको ईजिली निकाल के दे देता है। ORVM भाई इसको बॉडी कलर में मिल जाते हैं। 14 इंचेस के steel rim with wheel cover मिलते हैं इस गाड़ी में आपको। भाई गाड़ी के इंटीरियर की तरफ, गाड़ी के इंटीरियर के बारे में बात करेंगे, इंटीरियर कैसा है तो इस तरीके का आपको ड्यूल कलर में आपको इंटीरियर मिल जाता है। देखने में काफ़ी अच्छा सा लग रहा है भाई, ठीक ठाक है। ये दरवाजे की बात करेंगे सबसे पहले, यहाँ पे आपको सिल्वर कलर के फिनिश के साथ डोर हैंडल मिल जाता है। 4 पावर विंडो स्विचेस अवेलेबल यहाँ मिल जाते हैं। ORVM को इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट आप यहाँ से इसको कर सकते हैं। नीचे बोतल होल्डर, थोड़ा बहुत स्पेस, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब भाई बात करेंगे हम अपनी सीट्स की। अंडर थाई सपोर्ट बहुत ज़्यादा अच्छी है, रिक्लाइन का ऑप्शन मिल जाता है, हाइट सीट एडजस्टमेंट का नहीं मिलेगा। पीछे भी आपको सेम चीज़ देखने के लिए मिल जाती है, सिल्वर कलर का ये कलर मिल जाएगा आपको, बॉटल होल्डर के लिए स्पेस मिलता है।
तो भाई ये है हमारा पूरा का पूरा अंदर का माहौल। गाड़ी अंदर से देखने में पूरी बहुत ज़्यादा स्पेशियस लगती है, बड़ी बड़ी कैबिन बहुत स्पेशियस है इस गाड़ी का। और अब भाई मैं इसके बाद सीधी बात करूंगा थोड़ी स्टेयरिंग की। स्टेयरिंग हमारा कोई भी एडजस्टमेंट या कोई माउंटेड कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं देखने के लिए। बीच में मारुति सुजुकी का लोगो, बीच में ये सिल्वर कलर की फिनिश। इग्निशन ऑन करके मैं आपको दिखाता हूँ इसका मीटर, मीटर कैसा रहने वाला है। मीटर हमारा थोड़ा बेसिक सा ही रहने वाला है। ट्रिपिंग करके यहाँ पे आप ट्रिपिंग करके देख सकते हैं भाई, डंडी हिला हिला के सारी इन्फॉर्मेशन आप इससे ले सकते हैं। बाकी बेसिक सी चीज़ें आपको मीटर में दिख जाएंगी। आरपीएम मीटर इसमें आपको मिलता है। तो ये हो गई मीटर की बात, ठीक है। एसी वेंट्स बीच में मिलेगी। यहाँ पे आपको सेंटर कंसोल मिल जाता है। सेंटर कंसोल में हमारा इंफोटेनमेंट सिस्टम हमारा पूरा यहाँ मिलेगा। हज़ार लाइट मिल जाती है। एसी वेंट्स के कंट्रोल्स यहाँ, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, थोड़ा स्पेस, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन यहाँ मिल जाएगा आपको। यहाँ पे थोड़ा बोतल का कप रख, बोतल भी रख सकते हैं, थोड़ा कप भी रख सकते हैं। और यहाँ पे वैनिटी मिरर में कार्ड होल्डर मिलेगा, सिर्फ मिरर तो नहीं है इसके अंदर। यहाँ पे बीच में लैम्प मिल जाता है देखने के लिए। I R B M manually adjustment आप इसको कर सकते हैं। वह यहाँ पे मिरर मिल जाएगा, वैनिटी मिरर यहाँ मिल जाता है देखने के लिए। और बाकी साइड्स में देखेंगे भाई ग्लोब बॉक्स और डैशबोर्ड देखिए डुअल टोन कलर में बढ़िया है। ग्लोब बॉक्स की गहराई ठीक ठाक है। ग्लोब बॉक्स Wagon R का आप सभी को पता ही होगा किस तरीके का होता है। यहाँ डोर पे देखेंगे आप सिल्वर कलर के फिनिश के साथ डोर हैंडल, बोतल होल्डर, थोड़ा सा यहाँ पावर विंडो का स्विच, ये सब यहाँ पे मिल जाते हैं। फोर पावर विंडो इस गाड़ी के अंदर वी एक्स आई वेरिएंट है, तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। सीट्स में हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, फैब्रिक्स ठीक ठाक यूज़ किया हुआ है। तो ये तो हो गई हमारी इंटीरियर की पूरी बात। भाई हम थोड़ी सी बात पीछे से, पीछे की सीट पे बैठ के मैं आपको पीछे का थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ, लेग रूम का और हेड रूम का। पीछे से भाई हाइट देख सकते हैं मेरी पाँच फुट आठ इंच है और यहाँ पे लेग रूम और हेड रूम में कोई भी कमी नहीं होने वाली है। ऊंचाई के मामले में, हाइट के मामले में गाड़ी बहुत अच्छी है। हल्की फुल्की स्विफ्ट से भी थोड़ी ऊंची ही दिखती है गाड़ी तो। तो Wagon R की ये एक खास बात, बात है, बहुत ज़्यादा हेडरूम लेग रूम में कहीं से कहीं तक भी कोई भी स्पेस की कमी नहीं होने वाली। फिक्स हेडरेस्ट, हेडरेस्ट मिलेंगे आपको। ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। थोड़ा गाड़ी के बाहर निकलते हैं। ये हो गई हमारी पूरी गाड़ी की इन्फॉर्मेशन। मैंने आपको सारी चीज़ें बताई दी हैं, फीचर सारे एक्सप्लेन करी दिए हैं, मगर गाड़ी के अंदर थोड़ी चीज़ें बढ़ाई जा सकती थी, जैसे कि पीछे भाई वाटर होल्डर दे सकते थे, चार्जिंग सॉकेट दे सकते थे गाड़ी में। तो इस तरीके का वी एक्स आई वेरिएंट है हमारा। कीमत मैं नहीं बताऊंगा, माइलेज नहीं बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको पता है। सी एन जी में अवेलेबल हो जाती है गाड़ी, पेट्रोल में तो मिलती ही है, सबको पता है भाई। तो गाड़ी के बारे में ये हमारी इस तरीके की थोड़ी छोटी सी एक वीडियो थी। तो भाई अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चैनल पर अगर आप हमारे नए हैं, सब्सक्राइब करिए बिना नहीं जाना। अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।